एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। बच्चों, बिहार के गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज के कट ऑफ के बारे में इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। जो भी बच्चे बिहार के एमबीबीएस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। कितना स्कोर है तो आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कितना स्कोर होने के बाद आपको कॉलेजेस मिलने के चांसेस हैं, आपको काउंसलिंग में कैसे पार्टिसिपेट करना है, सारा इन्फॉर्मेशन जो है कट ऑफ से रिलेटेड हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। बच्चों, अगर बिहार के टॉप टेन मेडिकल कॉलेजेस की अगर हम रैंकिंग की बात करें तो फर्स्ट नंबर पर आता है पीएमसीएच पटना, दूसरे नंबर पर है आईजीएमएस पटना, तीसरे नंबर पर आता है एनएमसीएच पटना, चौथे नंबर पर आता है डीएमसीएच लहेरियासराय। और कॉलेजेस के बारे में डिटेल वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है यूट्यूब चैनल पर, आप लोग जा करके देख सकते हैं। वो वीडियो जो है वो थोड़ा सा लंबा है। पांचवें नंबर पर जो आता है वो L N M C H Bhagalpur है। छठे नंबर पर जो कॉलेज आता है वो है S K M C H Muzaffarpur. सातवें नंबर का कॉलेज जो है E M M C H Gaya. आठवें नंबर का जो कॉलेज है वो बिम्स पावापुरी है। नौवें नंबर का कॉलेज है ई एस I C Patna. दसवें नंबर का कॉलेज है जी एम सी बेतिया। ग्यारहवें नंबर का कॉलेज है जे के टी एम सी मधेपुरा और बारहवें नंबर का कॉलेज जो है वो है आपको जी एम सी पूर्णिया। इस बार दो कॉलेजेज और ऐड हो सकते हैं, एक है राम जानकी मेडिकल कॉलेज समस्तीपुर और एक दूसरा कॉलेज जो है आपको छपरा सारण के साइड जो है वो आने वाला है। ठीक है, प्राइवेट में भी दो कॉलेजेस आने वाले हैं, एक है आपको हिमालय मेडिकल जो डेढ़ सौ सीट के साथ आ चुका है और एक आपको कटिहार के साइड मेडिकल कॉलेजेस जो है वो आ जाएंगे। ठीक है बच्चों, अगर हम कट ऑफ की बात करें, अगर 2024 में एमबीबीएस गवर्नमेंट कॉलेज के कट ऑफ की हम बात करें तो अनरिजर्व का जो कट ऑफ है वो 640 के एबव रहने वाला है। जिस जो बच्चे अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनका 640 से कम स्कोर है तो उनको कॉलेजेस मिलने के चांस हो जाएंगे। हालांकि जिस भी बच्चे का जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, अगर आपका 625 के एबव स्कोर है तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर जो है ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कीजिए। ऐसा नहीं है कि कॉलेज मिलने के चांसेस नहीं है, आप लोग एक एफर्ट जो है वो जरूर जरूर लीजिए। अगर आपका लक और चांस साथ दिया तो 625 के एबव वाले बच्चे को जो है वो कॉलेजेस मिल सकते हैं। ठीक है, वहीं ईडब्ल्यूएस में 625 से छह सौ बावन प्लस का जो है वो रहने वाला है। ठीक है, यहाँ पे इस साइड देख सकते हैं अनरिजर्व 640, ईडब्ल्यूएस 625, बीसी 620, एससी 520, एसटी 450। ये बच्चे काउंसलिंग में जरूर पार्टिसिपेट करें। अगर एक्सपेक्टेड कट ऑफ की हम बात करें, 100% सीट की अगर हम बात करें तो अनरिजर्व का 650 नंबर पर कॉलेजेस मिलने के चांसेस हैं। वही रैंक बोले तो 24 से पच्चीस हज़ार के नीचे। ईडब्ल्यूएस का 650 के एबव, बीसीबी 650 के एबव, एससी एसटी जो है वो एक लाख साठ हज़ार पैंसठ हज़ार के आसपास, और एसटी जो है वो आपका पाँच लाख छः लाख के नीचे जिन भी बच्चों का रैंक है उनको कॉलेजेस मिलने के चांसेस 100% हैं। और जिस बच्चे का 625 के ऊपर स्कोर है और 650 के नीचे स्कोर है उन बच्चों को 100% नहीं कह सकते कि कॉलेजेस जो है वो उनको मिल जाएगा। आपको क्या करना है, COUNSELLING में रैंक बेस्ड चॉइस फिल करना है ताकि आपको कॉलेजेस मिलने की जो पॉसिबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाए, ठीक है। उसके बाद बच्चों यहाँ पे टोटल एमबीबीएस कॉलेजेस के डिटेल दिए गए हैं कि कितने सीट हैं एमबीबीएस के, कितने कॉलेजेस हैं ऑल ओवर इंडिया में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कट ऑफ डिटेल भी दिया गया है आपको, ठीक है। उसके बाद ये आपका 2023 का कट ऑफ है, ठीक है। ये ऑल इंडिया रैंक है जो बिहार के स्टेट कोटे से COUNSELLING हुई थी उसकी। अनरिजर्व का पच्चीस हज़ार दो सौ छः रैंक तक एडमिशन हुआ था, एससी एक लाख चौबीस हज़ार नौ सौ बारह, बीसी चौबीस हज़ार छः सौ दस, एसटी एक लाख उनचास हज़ार आठ सौ छिहत्तर, ईबीसी छब्बीस हज़ार एक सौ बासठ, आरसीजी बीसी कैटेगरी से अट्ठाईस हज़ार तीन सौ इकतीस, ईडब्ल्यूएस उनतीस हज़ार दो सौ चौदह, आरसीजी ईबीसी अट्ठाईस हज़ार दो सौ इकसठ अट्ठाईस हज़ार दो सौ इकसठ रैंक तक इनका एडमिशन हुआ था। तो बच्चों रैंक में क्या है ना कि ज़्यादा डिफरेंस नहीं होने वाला है, ठीक है। अगर आपका कम स्कोर है 620-25 के ऊपर है तो आप लोग रैंक बेस्ड COUNSELLING जरूर कराइए। रैंक बेस्ड COUNSELLING का ये मतलब है कि कौन-कौन से कॉलेजेस ऊपर डालने हैं, कौन से कॉलेज नीचे डालने हैं। ऑब्वियस सी बात है कि अगर आपका स्कोर अच्छा नहीं है तो टॉप कॉलेजेस नहीं डालना है। अगर आप टॉप कॉलेज डालते हैं तो COUNSELLING में आपका स्टेप जो है वो मिस हो जाएगा। मान के चलिए कि जब सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस होता है उसमें सभी बच्चों का चॉइस नंबर वन पहले देखा जाता है। अगर आप चॉइस नंबर वन पर टॉप कॉलेज रखते हैं तो आपको वो कॉलेजेस नहीं मिलना है। अगर रैंक के हिसाब से आप कॉलेजेस फिल करते हैं तो कॉलेजेस मिलने की जो पॉसिबिलिटी है वो आपको इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद ये ऑल इंडिया का कट ऑफ है पिछले साल का। इस बार ऑल इंडिया का कट ऑफ जी भी वही है, अगर S C S T disable quota को छोड़ दे तो 650 के एबव जो है वो जाएगा, ठीक है। ये पिछले साल का ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक है, ठीक है, नंबर के साथ। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए अगर हमारे एक्सपर्ट से COUNSELLING प्रोग्राम में अगर जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर और व्हाट्सएप डिटेल दिया गया है, आप लोग हमारे एक्सपर्ट से COUNSELLING करा सकते हैं और COUNSELLING के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो ले सकते हैं। उसके बाद कुछ बच्चे हैं जो हमारे थ्रू COUNSELLING में गए थे, उनको कॉलेजेस टॉप कॉलेजेस अलॉट हुए हैं। ये देख सकते हैं पीएमसीएच जो पटना है वो पिछले साल छः सौ इक्यावन नंबर पर अलॉट हुआ था। रैंक की बात करें तो 216 रैंक था, ठीक है। अनरिजर्व ईबीसी 35 और आरसीजी 44 रैंक था, ठीक है। उसके बाद और भी बच्चे हैं, ठीक है, जिन्होंने बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अपना रैंक कार्ड जो है वो मुझे शेयर भी नहीं किया था, बहुत सारे बच्चों का एडमिशन हुआ था, ठीक है। ये कट ऑफ है आपको डीएमसी और ईएसआईसी का। बच्चों एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा कि मेरे पास पिछले साल का 2023 के फर्स्ट राउंड का, ठीक है, देख सकते हैं फर्स्ट और सेकंड राउंड का ओपनिंग क्लोजिंग रैंक है, इसमें स्टेट रैंक रहता है, ठीक है। उसके बाद थर्ड राउंड का और ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड का। बच्चों स्ट्रे वैकेंसी राउंड में एक दो सीटें बचती हैं और थर्ड राउंड के बाद कट ऑफ जो है वो इंक्रीज हो जाता है। अगर फर्स्ट और सेकंड राउंड में आपने एडमिशन नहीं लिया तो थर्ड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कट ऑफ इंक्रीज हो जाता है। ये ओपनिंग क्लोजिंग रैंक का पीडीएफ जो है आप लोग हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपको भेज दूंगा। ये पीडीएफ जो है बहुत सारे यूट्यूबर और काउंसलर के पास नहीं रहता है, ठीक है, तो ये मैं भेज दूंगा, ठीक है, आप सबों को। उसके बाद अगर हम बात करें, ठीक है, ये उसके बाद कट ऑफ की अगर हम बात करते हैं तो ये आपको बिम्स नालंदा में है, उसका कट ऑफ हो गया पिछले साल का। उसके बाद एएनएमसी गया हो गया, इसके फर्स्ट राउंड का कट ऑफ है। तो बच्चों ये जो सारे कट ऑफ है, मैंने यहाँ पे जो मेरे पास पीडीएफ है फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड का, उससे निकाला है, ठीक है। मैंने ओवरऑल आपको जो पूरा डिटेल है वो दे दिया है कि बिहार में एस सी एस टी और डिसेबल कोटा को छोड़ करके जिस भी बच्चे का 625 नंबर है वो ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा के counselling में ज़रूर पार्टिसिपेट करे और किसी एक्सपर्ट की ज़रूर राय लें। रैंक बेस्ड counselling बहुत ज़रूरी है। अगर आपको कॉलेजेस के बारे में नहीं आइडिया है कि किस कॉलेजेस के कितने रैंक तक एडमिशन मिलता है, कितना कटअप किसका जा सकता है, तो आपको कॉलेजेस मिलने की पॉसिबिलिटी भी आप खो देंगे, ठीक है। जो भी बच्चे हमारे एक्सपर्ट के थ्रू counselling प्रोग्राम और counselling गाइडेंस प्रोग्राम में जुड़ना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एक्सपर्ट टीम का कॉन्टैक्ट डिटेल और कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो दिया गया है। आप लोग कॉल या मैसेज करके आप लोग हमारे एक्सपर्ट टीम से जुड़ सकते हैं और counselling का पूरा प्रोसेस जो है वो हमारी एक्सपर्ट की टीम देखेगी। फॉर्म ऑनलाइन से लेकर के चॉइस फिलिंग, रजिस्ट्रेशन, हर एक चीज़ हमारी एक्सपर्ट की टीम करेगी, आपको कुछ भी नहीं करना होगा। ऐसे में क्या होगा कि जो एरर ऑफ चांसेस रहते हैं counselling में वो डिक्रीज़ हो जाएंगे। थर्ड राउंड में अगर आप सीट ले लेते हैं तो ऑल इंडिया कोटा में लेते हैं तो स्टेट में ब्लॉक हो जाएंगे, स्टेट में लेते हैं तो ऑल इंडिया में ब्लॉक हो जाएंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा गाइडलाइंस है जिसको फॉलो करके आपको counselling में पार्टिसिपेट करना होता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, thanks for watching.